कोरोना की वज़े से इस बार मटकों की काफी डिमांड है लोग फ्रिज का थंडा पानी पीने से परहेज कर रहे हैं लिहाजा मटकों की खोब बिक्री हो रही है कोरोना संक्रमन काल में देहरादून में मटकों की डिमांड बढ़ गई है डॉक्टर की सला है कि इस समय फ्रिच का ठंडा पानी पीने से परहेज करना चाहिए लिहाजा लोग अब मटकों और सुराही की खरिदारी कर रहे हैं बाजार में स्टाइलिश मटकों की भरमार है ग्राहकों को लुभाने के लिए मटकों को आकरशक लुक दिया गया है यही वज़ा है कि इस बार बाजार में मटके हाथों हाथ बिक रहे हैं पिछले सीजन की तुलना में इस बार मटकों की अच्छे खासी बिकरी हो रही है लॉकडाउन के बज़े से जहां अब तक इनका काम ठप था तो आब इनकी चांदी हो रही है ग्राहक बगएर मोलभाव की यही मटका खरीद रहे हैं फ्रिच का पानी तो आज कल बीमारी चल रही है इस बज़े से लोग बहुत कम कर दिया है लोगों है आधुनिक्ता के दौर में भले ही इंसान फ्रिच के पानी को पसंद करने लगा हो मगर जो बात मटके के पानी में है वो कहीं और नहीं है कोरोना के चलते पुरानी परंपरा फिर से जीवित हो गई है साथ ही कुमहारों को भी रोजगार मिल रहा है देहरादून से रवी क्यांतुरा की रिपोर्ट एवीप गंगा कोरोना की वज़े से इस बार मटकों की काफी डिमांड है लोग फ्रिज का ठंडा पानी पीने से परहेज कर रहे हैं लिहाजा मटकों की खोब बिक्री हो रही है कोरोना संक्रमन काल में देहरादून में मटकों की डिमांड बढ़ गई है डॉक्टर की सला है कि इस समय फ्रिच का ठंडा पानी पीने से परहेज करना चाहिए लिहाजा लोग अब मटकों और सुराही की खरिदारी कर रहे हैं बाजार में स्टाइलिश मटकों की भरमार है ग्राहकों को लुभाने के लिए मटकों को आकरशक लुक दिया गया है यही वज़ा है कि इस बार बाजार में मटके हाथों हाथ बिक रहे हैं पिछले सीजन की तुलना में इस बार मटकों की अच्छे खासी बिकरी हो रही है लॉकडाउन के बज़े से जहां अब तक इनका काम ठप था तो आब इनकी चांदी हो रही है ग्राहक बगएर मोलभाव की यही मटका खरीद रहे हैं अधुनिक्ता के दौर में भले ही इंसान फ्रिच के पानी को पसंद करने लगा हो देहरादून से रवी क्यांतुरा की रेपोर्ट एवीबी गंगा